तो गैसे इस तरीज को हम यही पर रोकने वाले थे यार बट आप लोगों ने काफी ज्यादा रिक्योस्ट कि कि एक और प्रोप्यूलर प्रोड़क्ट बच गया है यहां पर बड़ा पेक लेने पर फाइदा होगा यहां फिर छोटा वाला पेक लेने पर फाइदा होगा उस यह छोटा वाला पेक है यहें पाँच रुपर वाला पेक तो हम ने इसे टोटल खरी दे ही 13 फ् Denise है यहां पर यहां पर तेरा पेक पांच रुपए के और यह रही हमारी 13 नेग इसको रखते हैं यहां पर इसको पहले हिदिग जीरो करना पड़ेगा यह हो गया जीरो ओगे फट आवट से जब को ओपन करते हैं जो देखते हैं कि एक पेक के अंतर कितनी आती है और थर्टीन पेक्स के अंदर कितनी में गिया ती है तो यह हो इस ओपन वाई यह है इसका मसाला इसको भी साइड में रखेंगे क्योंकि इसका वेट अलग-अलग हो सकता है तो सिस्टें रूटल होगे ना इसका ही हम बेट केस्ट करने वाले हैं क्या लगता है आपको कमेंट करके बदना बढ़ा वाला 65 रूपीज का पेक लेने पर आपको ज्यादा फाइगा होगा या फिर ये छोटा वाला पेक खरीने पर पिर काफी सारे से प्रोड़क्त हमने लेखे ही है हमने टेस्ट किया है सब में उल्टा रिजल आया मतलब कभी-कभी होता है कि छोटे वाले पेक में जाता होता है कभी बड़े वाले पेक में जाता होता है और मैं आपको यहां पर इक चीज बता दूँ सब मेंकी में से हमने मसाला निकाल लिया है जैसे कि भाई समझ लो यह मेंकी हो गई इसका मसाला हमने कर दिया रिमूव ओके तो अभी तयार हो चाहिए कितना होने चाहिए वेट तो में पे नहीं दिखा है फटा फट से देख लेते है इसको थोड़ा सा पीछे की और लेते है एंड गाइस 367 इतना वेट निकला है चोटी मेंगी का समझ दो मतलब अभी जोचो किस में ज्यादा होगा यहां पर हमने सारे मसाले निकाल लिया थे जो सिर्फ नुडल हो देना इसको यह हमने यूज किया है वेट करने के लिए देखो 367 तीन सो सरसर ग्राम यहां पर मेगी हमारी हो चुकी है तो अभी के लिए इसको रखते है साइड में आप फटावर से लाइक का बटन दबा देना और हम करते हैं वेट इसका कि इसके अंदर कितना ज्यादा मेगी आता है इसके रूम पर जिया हमने इस ब्लेट को खाली कर दिया और यहां पर स्केल को भी जीरो कर दिया है अभी टाइम है हमारी बड़ी वाली मेगी को टेस्ट करनेगा विएकि इसके अंदर कितना नूडल निगलता है तो फटा उच्छा हम इसको करेंगे ओपन यहां से क्या लग जाब अभी टाइम आज सका है इसको टेस्ट करनेगा अब मेरे इसके अंदर बहुत ज्यादा नुगलेगा चलिये टेस्ट करी लेते कि क्या हो रहा है हाथ ही तो नीचे करी कोई बात ही हम टेस्ट कर रहे ना तो सब को उठा लेंगे वापस से यह है इसके अंदर का मसाला जिसको भी हम निकल लेते हैं अभी यहां पर जो अपना आंसर आना चाहिए एक दम एक्यूरेट होना चाहिए तो सारा का सारा नूडल हम इसमें पापस अपना एक दम खाली हो चुका है और यहां पर जो हमने गिरा दी जाना मेगी वापस से समेट्री इसके अंदर रख दिये क्योंकि जो आंसर आना चाहिए एक दम एक्यूरेट आना चाहिए और जो वह वाले हमने फर्स्ट मेंगी उपन की ती उसके अंदर हम रखेंगे नीचे किरा दिया दा बट इसका सब कुछ समेट लिया है तो अभी दयार हो जाए और देखती है कि इसके अंदर कितनी मेगी होती है तो यहां पर आ जाए यह है 380 ग्राम के आसपास वापस से यहां पे हो चुका है टाय अल्मूस्ट टाय हो चुका है 10 ग्राम का ऊपर तो चोटा लो या फिर बड़ा बड़ा लो दोनों में एक जेट सेम निकलता है देखो वहां पे था 370 ग्राम यहां पे है 380 ग्राम से थोड़ा सा उपर मैं बना पुछ ज्यादा फर्क रहा नहीं तो दोनों के दुनी यहां पे जीच चुकिया दोनों में होज को है तो आज की वीडियो को पसंद आई होगी पता है ना क्या करना है इस वीडियो को फटावट सा आप लोगों को लाइक कर देना है तार्गेटर मुछ रखते नहीं लाइक जरूशे कर देना कमेंट करके बताना अगर ऐसा कोई आइडिया आपके दिमाग में है अम उस पर वी बाद जो भी भाई लोग नहीं आया है ना आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के एकन पर प्रेस करना मिलकर में बुलना और यह है हमारे पास बहुत सारी मेगी चलो इसको कुप करके निकल जाते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो